साई की बात। बच्चे, तुम मेरे जितने करीब आते जाओगे ना मेरे बच्चे, तुम्हें उतना ही मेरी अनुभूतियाँ होने लग जाएँगी, उतना ही तुम मेरा अनुभव कर पाओगे मेरे बच्चे। तुम जितना मेरे करीब आओगे ना, तुम उतना अपनी साई माँ को समझ पाओगे। तुम देखना और देखना मेरे बच्चे, बहुत कुछ तुम्हारी ज़िंदगी में ऐसा होगा जो बहुत अलग होगा, जो बहुत अद्भुत होगा मेरे बच्चे। और सारे बंद दरवाजे ना धीरे धीरे खुलते जाएँगे तुम्हारे विश्वास के साथ। देखना मेरे बच्चे। और हाँ, आज जब तुम सोने जा रहे हो ना, तो ये सोच के सो रहे हो ना कि कल मंदिर आओगे मिलने, तो आ जाना मेरे बच्चे, आ जाना। जब आओगे तो कुछ बनाकर लेकर आना। और जब तुम मेरे बच्चों में वितरण करोगे ना प्रसाद को, तो उस प्रसाद को मैं भी ग्रहण करूँगा। तुम देखना, मैं भी आऊँगा और तुम्हें ढेर सारा आशीर्वाद देकर जाऊँगा मेरे बच्चे, ढेर सारा आशीर्वाद। और सुनो, तुम जितना मेरी लीलाओं का श्रवण करोगे ना मेरे बच्चे, तुम्हें मेरी लीलाएँ देखने को मिलेंगी, बहुत सारी लीला। कभी कभी तुम्हारे साथ बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा, लेकिन कभी कभी तुम्हारे साथ ऐसा होगा कि तुम बुरी तरह फंस चुके हो, लेकिन मेरे बच्चे तुम एक झटके में ही, एक पल में वहाँ से निकल जाओगे। और तब तुम्हारा विश्वास अपने साईं पर दृढ़ हो जाएगा कि एक ही वक्त में हज़ारों रूपों से, हज़ारों तरीकों से मैं तुम्हारी रक्षा करता हूँ। तरह तरह के रूप धारण करके तुम्हारा साईं तुम्हारी रक्षा करता है और तुम्हें अपने साईं पर दृढ़ विश्वास होगा। उस दिन तुम्हारा विश्वास ना मुझ पर और दृढ़ हो जाएगा, देखना। और सुनो, जो मेरे बच्चे गलत रास्तों पर चलकर गलत तरीके से अपना फ़ायदा लेते हैं ना, तो तुम मत करना मेरे बच्चे, तुम्हें इसकी ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तुम बस अच्छे कार्य करना, अच्छे रास्तों पर चलना मेरे बच्चे, अपने कर्मों को अच्छा बनाना मेरे बच्चे, क्योंकि तुम्हें छोटा नहीं बनना, तुम्हें बहुत बड़ा बनना है मेरे बच्चे, बहुत बड़ा। और सुनो, आने वाले समय में ना मैं तुम्हें कुछ सच्चाइयों से अवगत कराऊँगा, तुम्हें कुछ सच्चाइयाँ दिखाऊँगा मेरे बच्चे, पर उससे तुम्हें कुछ नुकसान नहीं पहुंचेगा। और जहाँ पर कोई तुम्हें नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेगा ना, जहाँ मुझे लगेगा कि तुम्हारे बर्दाश्त के बाहर है, तो वहाँ तुम्हारा साईं खुद प्रकट हो जाएगा, खुद आ जाएगा। और सुनो, जो तुम्हें दिखा रहा हूँ ना, उसे देखो मेरे बच्चे, अपने दिमाग को खोलो। तुम्हें ज़रूरत है सोचने की, समझने की कि तुम्हारे साथ कौन अच्छा है और कौन बुरा है मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, बहुत सारे लोग तुम्हारे जीवन में ऐसे हैं जो तुम्हारे काम पर नजरें गड़ाए रहते हैं, तो तुम दुनिया की नज़रों से बचकर, नज़रों से छुपकर बहुत सारा काम ऐसे भी कर सकते हो, नज़रों से बचकर, जिससे तुम अपने कार्य को सफल बना सकते हो, आगे की ओर बढ़ा सकते हो। और अगर बचना चाहते हो ना, तो मेरा नाम जाप करा करो, तुम्हें मेरा नाम जाप ही बचाएगा और तुमसे काम भी करवाएगा।
क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग हैं तुम्हारे जीवन में जो तुम्हारे कार्य में विघ्न बनते हैं, जो तुम्हें रोकने का कारण होते हैं। इसलिए समझा रहा हूँ, जितना हो सके अपने कार्य को लोगों की नज़रों से बचाकर किया करो। मैं नहीं चाहता कि तुम पर कोई बुरी नज़र लगे मेरे बच्चे। और सुनो, जो पिछले दिनों तुमसे गलती हुई ना मेरे बच्चे, वो तुमसे जानबूझकर नहीं हुई, तुमसे करवाई नहीं गई या तुम्हारी किस्मत से नहीं हुई। वो गलती किसी और स्रोत से आई थी। जाने दो, वो कोई नकारात्मक चीज़ थी जो आई थी, जो चली गई मेरे बच्चे, जिसे मैंने तुम्हें बचा लिया है। बस तुमसे इतना कहना चाहता हूँ कि नकारात्मक लोगों के साथ में उठना, बैठना, बातचीत करना बिल्कुल बंद कर दो मेरे बच्चे, बिल्कुल बंद कर दो। और मेरी बात ध्यान से सुनो, जब तुम यहाँ तक आ चुके हो ना, इतने संघर्ष कर कर अपने ज़िंदगी में तो तुम्हें आगे भी ले जाना तुम्हारे साईं का काम है। तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि साईं आगे भविष्य में क्या होगा, यही पूछते हो ना मुझसे। तो तुम्हें चिंता नहीं करनी, भविष्य की चिंता बिल्कुल नहीं करनी और ना ही अपने परिवार की करनी है। जो वर्तमान है उसमें जियो, बाकी सारी ज़िम्मेदारी मेरी है मेरे बच्चे, सारी ज़िम्मेदारी मेरी है। और अगर बुरे सपने आते हैं या बुरी सोच तुम्हारे मन में आती है ना, तो हमेशा अपने पास उदी रखा करो, अपने सिराने उदी रखा करो। तुम्हारे सपनों में फिर तुम्हारा साईं आएगा, देखना। तुमने जिस विश्वास के साथ में ये विश्वास की डोर अपने साईं के हाथ में सौंपी है ना मेरे बच्चे, तो तुम्हारा साईं इसकी इज़्ज़त रखेगा। तुम क्यों चिंता करते हो मेरे बच्चे? तेरा ये विश्वास कभी टूटने नहीं देगा तेरा साईं। तुम जानते हो, ये विश्वास में इतनी ताकत है ना कि तुम्हारा साईं असंभव को भी ना संभव बना देगा, सिर्फ़ और सिर्फ़ तेरे लिए मेरे बच्चे, सिर्फ़ तेरे लिए। मैं तुझसे रोज कहता हूँ, रोज प्रतिदिन कहता हूँ कि मेरा आशीर्वाद तेरे साथ है। मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूँ और हमेशा ये भी कहता हूँ कि खुश रहो। तो ऐसे ही नहीं कहता मेरे बच्चे, मेरे हज़ार बच्चे हैं और जिन पर मेरी रहम नज़र पड़ जाती है ना, तो वो बच्चे सोने के चमक जाते हैं। और तुझ पर तो मेरी रहम नज़र है मेरे बच्चे, तेरी ज़िंदगी तो मेरे हाथ में है, तेरे ज़िंदगी की डोर मेरे हाथ में है मेरे बच्चे। मैं जानता हूँ कि अभी तुम कुछ परेशानियों से जूझ रहे हो, मैं जानता हूँ, लेकिन हर बार लड़ने की वजह हारने की बातें करते हो और ये मुझे बिल्कुल गवारा नहीं मेरे बच्चे। तुम बिना लड़े ही हार जाते हो, ऐसा नहीं है मेरे बच्चे, मैं तुम्हें कभी हारने नहीं दे सकता। तुम साईं के बच्चे हो, तुम भूल जाते हो मेरे बच्चे, तुम्हें डटकर खड़ा होना होगा, डटकर खड़ा रहना है अपने साईं के भरोसे। मैं तुम्हें कभी गिरने नहीं दूँगा, कभी हारने नहीं दूँगा मेरे बच्चे। और हमेशा ये क्या मौत की बात करते हो, अपने ज़िंदगी को खत्म करने की बात करते हो, मैं तुमसे नाराज़ हो जाऊँगा। मैं बिल्कुल नहीं चाहता मेरे बच्चे, और मैं तुम पर बहुत गुस्सा हूँ, बहुत गुस्सा मेरे बच्चे।
यूँ हर बार हताश होकर अपनी ज़िंदगी से हार जाते हो और हमेशा मरने की बातें करते हो। तुम जानते भी हो कि तुम्हारे साईं ने तुम्हारे लिए क्या सोचा है? तुम्हारा भविष्य कितना सुनहरा है, तुम्हारी ज़िंदगी कितनी सुनहरी है, तुम कितना भी कर लो, मैं तुम्हें मौत तो दूँगा ही नहीं, कभी नहीं दूँगा। चाहे तुम कितना भी सोच लो, तुम्हें जीना है और तुम्हारी बहुत खूबसूरत ज़िंदगी तुम्हारे किस्मत में लिख दी है मेरे बच्चे। जो तुम्हारे पास ज्ञान है ना मेरे बच्चे, जो मैंने तुम्हें दिया है, तुम्हें जिस गुण से नवाजा है ना मेरे बच्चे, तो उसका सदुपयोग करो मेरे बच्चे और उन मेरे बच्चों में बांटो जो अपनी ज़िंदगी से हताश होते हैं, जो हारने की बातें करते हैं ना, तुम्हें उन्हें हिम्मत देनी होगी, तुम्हें उन्हें बताना होगा कि उनकी साई माँ उनके साथ है। और सुनो, तुम अभी जिस उलझन में हो ना मेरे बच्चे, तो सोच बूझ से काम लो, शांत रहो। और ये वक्त लड़ने झगड़ने का नहीं है मेरे बच्चे, मौन धारण कर कर बिल्कुल शांति से बैठ जाओ और देखो क्या होता है। सब कुछ तुम्हारी साई माँ के हाथ में है, सब कुछ होगा तुम्हारे पक्ष में ही मेरे बच्चे, लेकिन ये वक्त मौन धारण करने का है मेरे बच्चे, लड़ाई झगड़ा करने का नहीं। इस वक्त बिल्कुल शांत रहो और शांत रहकर देखो मेरी लीला कैसे चलती है। और जिस चीज़ के पीछे तुम ज़्यादा पड़ोगे ना, ज़्यादा भागोगे ना, वो चीज़ तुमसे उतनी ही दूर जाएगी, उतनी ही दूर भागेगी। तो शांत रहो, जो हो रहा है देखते जाओ। और सुनो, तुम्हारे मन में अगर शांति नहीं मिल रही ना, तो सात गुरुवार मेरे मंदिर आना और मुझे सवा रुपया चढ़ाना। सात गुरुवार लगातार मंदिर आना मेरे बच्चे, बेनागा आना। सात गुरुवार तुम्हारे मन में जो अशांति है ना, उसमें बहुत शांति मिलेगी मेरे बच्चे, बहुत शांति मिलेगी। और मेरे बच्चे, जो तुम प्रतिदिन उदी ले रहे हो ना मेरे बच्चे, तो उसे विश्वास से लेना, सच्चे भाव से लेना मेरे बच्चे, वो जरूर कारागार होगी और एक दिन तुम्हारी बीमारी जड़ से खत्म हो जाएगी। बिल्कुल चिंता मत करना। और मैं जानता हूँ कि अभी तुम्हारा मन थोड़ा सा खराब चल रहा है, तुम्हें अशांति महसूस होती है, हमेशा मन में उथल पुथल रहती है। तो एक काम करो मेरे बच्चे, अपने मन को इधर उधर लगाना शुरू करो, अपने आप को व्यस्त रखना शुरू करो। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, तुम बहुत अशांत महसूस कर रहे हो, इधर उधर भटकते रहते हो, तुम्हारा मन किसी काम में नहीं लगता। तुम कोई भी काम करते हो ना, तो तुम्हारा मन हमेशा एक ही जगह जाता है, हमेशा तुम्हारा मन और चित्त सिर्फ एक ही जगह लगा हुआ है। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, लेकिन इसे हटाना होगा मेरे बच्चे, और इधर उधर व्यस्त रहना सीखो। अपने मन को इधर उधर लगाओ, जो तुम्हारा शौक है, जो तुम्हारा मन है ना, वो करो इस वक्त मेरे बच्चे, तुम्हें शांति मिलेगी। और अपने प्रिय व्यक्ति से बात करने की कोशिश करो, अपने मन की बात को बांटना शुरू करो, नहीं तो मुझसे कह दिया करो, मैं हूं ना तुम्हारी साई माँ है ना।
खुश रहो मेरे बच्चे, हमेशा खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।